Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर हमारी लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट 1987 की वीडियो लेक्चर सीरीज में। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था सर? तो अभी हम फिलहाल क्या पढ़ रहे हैं? अभी हम पढ़ रहे हैं legal services authorities act 1987। इससे पहले हमने कुछ दो चार वीडियो आपके बना के डाले हुए हैं, अलग अलग चैप्टर वाइज वीडियोस हैं ताकि आपकी तैयारी बड़ी स्पेसिफिक आप कर पाए, टॉपिक वाइज कर पाए। इससे पहले हमने क्या पढ़ा सर? सबसे पहले हमने देखा था कि नालसा, सालसा, डालसा ये सब क्या है सर, कैसे स्टैब्लिश होता है। इसके बाद हमने क्या देखा? इसके बाद हमने ये देखा कि सर इनके फंक्शंस क्या है, इनकी ड्यूटीज क्या है। इसके बाद हमने ये देखा कि सर legal aid जो ये टर्म है जिसके लिए एक्ट बना है वो किन लोगों को मिलेगा, यानी कि सेक्शन 12 और 13 में। उसके बाद हमने देखा लास्ट वीडियो में क्या कि ये जो लीगल सर्विस अथॉरिटीज हैं, ये जो कमिटीज हैं, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस एक्ट के अंडर में काम करती हैं, उनके पास पैसा कहाँ से आता है, उनका फंड्स कहाँ से आता है, फंड्स कैसे मैनेज होता है और वो जो फंड उनके पास आ रहा है उसका ऑडिट कैसे होगा, यानी कि बेसिकली उनकी फंक्शनिंग के लिए जो भी पैसों का लेन देन है वो कैसे किया जाएगा, वो हमने इससे पिछले वाले वीडियो में देखा था। ठीक है सर, ऑप्शन क्लियर है। लेकिन अब मुझे सर बात समझ ये नहीं आ रही है कि जब आपने इतना कुछ पढ़ा दिया, तीस सेक्शन का तो यह एक्ट है और उसमें आपने हमें इतना कुछ बता दिया, अभी भी कुछ बचा है क्या? जी हाँ, बिल्कुल बचा है। एक ऐसा टॉपिक बचा है जो कि अगर आपका सिलेबस में लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट नाम का सिलेबस है ही नहीं, सब्जेक्ट ही नहीं है, तो भी इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। यानी कि ये लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट के एम्बिट के बाहर का है ये टॉपिक, यानी कि उसके अंदर तो है ही इंपॉर्टेंट, इसकी स्थापना उसी के अंडर में हुई है, लेकिन ये टॉपिक आपकी जनरल legal अवेयरनेस के लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। बहुत से ऐसे लोग हैं जो पूछेंगे कि सर ये क्या है क्या नहीं है, तो मैं बात कर रहा हूं lok adalat के बारे में जो आपको पीछे लिखा हुआ मिल जाएगा। lok adalat जो कि दिया हुआ है legal services authorities act 1987 के अंडर में। कुछ लोग बोलेंगे कि सर ये किस बला का नाम है, ये आपने क्या बता दिया, ये हमने पहली बार सुना है। और आप में से मेजॉरिटी ऑफ लोग वो होंगे जो बोलेंगे कि सर हम जानते हैं, हमने देखा है, हमने इंटर्नशिप करी थी, हमारे आंखों के सामने हुआ है legal Lok Adalat legal service authorities act के अंडर में, लेकिन हमें समझ नहीं आया कि ये क्या है। तो ये जो मैं आपके सामने व्हाइट बोर्ड खोल के बैठा हूं जो कि एक्चुअली ग्रीन दिख रहा है, वो इसीलिए खोल के बैठा हूं कि पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि lok adalat है क्या, उसके बाद हम बेयर एक्ट में जंप करेंगे और उसके प्रोविजंस को समझेंगे। ठीक है सर, आगे बढ़े। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं और आपको रिमाइंड करना चाहता हूं। आई होप आप में से जितने भी लोग बिलासपुर में रह रहे हैं, जो free scholarship test competition community organise करा रहा है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को दोपहर एक से तीन बजे, आई होप ये मैसेज आप तक पहुंच चुका है। आपने अभी तक अपना नाम रजिस्टर करवा लिया है, क्योंकि जो भी स्टूडेंट फर्स्ट आएगा उसको मिलेगी नाइंटी परसेंट तक की स्कॉलरशिप और साथ ही साथ एक स्मार्टफोन। सेकंड रैंक वाले को क्या मिलेगा सर? सेकंड रैंक वाले को मिलेगी एक स्मार्ट वॉच और अस्सी परसेंट तक की स्कॉलरशिप। थर्ड रैंक वाले को एक ईयरबड मिलेगा, स्मार्ट ईयरबड, और आपको उसके साथ ही साथ मिलेगी 70% तक की स्कॉलरशिप। और ये सब के साथ साथ जो आगे के हमारे रैंक होल्डर्स होंगे या स्टूडेंट्स होंगे जो हाई स्कोर्स करेंगे, उनको और भी अलग अलग गिफ्ट्स और स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करी जा सकती हैं। और इसके साथ ही साथ मैंने जैसा पिछले वीडियो में बताया था कि एक फेस्टिवल है, एक ऑफर है, एक इवेंट होने वाला है, ये सेल लगी हुई है किसकी, एजुकेशन और एक्सेलेंस की, उसके बारे में मैं आगे बताता हूँ। फिलहाल हम इसको शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि lok adalat है क्या। ठीक है सर, lok adalat के बारे में समझाने से पहले मैं एक चीज बोर्ड पे लिखना चाहूंगा, पीपल्स कोर्ट, यानी कि लोगों की अदालत। अदालत से हम क्या समझते हैं सर, न्यायालय से हम क्या समझते हैं? जो न्याय करता है, जो लोगों के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, उनको जस्टिस दिलाता है। तो यानी कि हमने lok adalat से क्या समझा, अदालत मतलब कि कोर्ट। ये भी एक किस्म की कोर्ट ही होती है सर, कोर्ट है, बिल्कुल कोर्ट है, लेकिन इसमें न्याय देने का तरीका थोड़ा अलग है। इसमें लोगों को न्याय देने का तरीका, जैसे कि अगर एक आम इंसान किसी कोर्ट में जाता है तो उसको उसके रूल्स को अबाइड करना पड़ता है। एक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, एक हमारा सिविल जस्टिस सिस्टम है, जहां पे हम एक अपने प्रोसीजर के हिसाब से उसको न्याय देते हैं। यहाँ पे पेचीदगी थोड़ी अलग है, यहाँ पे बात हो रही है लोगों के बारे में, यानी कि फर्स्ट प्रायोरिटी कौन है, वो लोग हैं, उनका कंफर्ट है, और कोशिश करी जाती है कि पेंडेंसी ऑफ केसेस को दूर करने के लिए lok adalat की स्थापना करी जाए। समझ सर हमारे कुछ नहीं आया, सुनते जाइए आप, धीरे धीरे समझ जाएंगे। यानी कि पहला टर्म हमें क्या पकड़ना है, पीपल्स कोर्ट, यानी कि लोगों लोगों की अदालत। दूसरा टर्म हमें क्या पकड़ना है सर, 1980s में पहली बार lok adalat इंडिया में ऑर्गेनाइज हुई थी in the state of Gujarat. दो फैक्ट जो आपको पता होने चाहिए। ठीक है सर, समझ गए हम। ठीक है सर, अब lok adalat क्या है, इसको आसान भाषा में समझने की कोशिश कीजिए। जब हम किसी कोर्ट में जाते हैं, जब हम किसी न्यायालय में जाते हैं अपना मामला लेके और उनको समझाने की कोशिश करते हैं कि सर ये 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 हमारा मैटर है, हमारे राइट्स को इस तरह वायलेट किया गया है, हो सकता है एक सामने वाली पार्टी हो या हो सकता है स्टेट हो ऑन द डिफेंसिव साइड, और बोले कि इन्होंने हमारे राइट्स का हनन किया है तो हमें अब जस्टिस दीजिए, एक जजमेंट दीजिए। एक जजमेंट आता है जिसमें मोस्टली क्या देखा जाता है, एक नॉर्मल कोर्ट के जजमेंट में, यानी कि एक नॉर्मल कोर्ट जब अपना जजमेंट दे रहा है तो एक जो साइड है उसकी विन होती है, एक जो साइड होती है वो लूज हो जाती है, यानी कि एक साइड जीतती है और एक साइड हारती है। यही है न्यायालय का मामला। भाई अगर किसी के ऊपर मर्डर का चार्ज लगा तो या तो एक्विट हो जाएगा एक्यूज, या तो उसको क्या किया जाएगा, फांसी या लाइफ इंप्रिजनमेंट तक की सजा हो जाएगी, या तो सजा होगी या तो एक्विटल होगा। ठीक है सर, लेकिन lok adalat इसी पॉइंट को लेके चलता है कि हमें यह काम नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्या कोई मर्डर करेगा तो क्या आप उसको सजा नहीं देंगे? नहीं, ऐसा नहीं है। मैं आपको समझाता हूं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। lok adalat जो है ना, वो चलती है एक प्रिंसिपल पे, और उस प्रिंसिपल का नाम क्या है कि नो पार्टी लूजेस, यानी कि दोनों की दोनों पार्टियां जीत रही हैं। अब आप बोलेंगे कि सर ये कैसे मुमकिन है कि दोनों की दोनों पार्टियां जीत जाएं? अब मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूं, समझने की कोशिश कीजिए कि एक मामूली सा छोटा मोटा मैटर है, दो पड़ोसियों की बीच का डिस्प्यूट, यानी कि दो पड़ोसी हैं जिनके बीच एक डिस्प्यूट हो गया। ऐसा हो सकता है कि दो दोस्त हैं उनके बीच कोई बहस हो गई, छोटा मोटा जमीन का मैटर जो कि बहुत आसानी से सॉल्व हो सकता था, लेकिन हमारा भरोसा कोर्ट पे इतना ज्यादा होता है कि हम हर मैटर पे बोलते हैं that I will see you in a court. ये एक मूवी का भी डायलॉग है कि उसमें मूवी में बोला गया है कि हमारा हमारे जस्टिस सिस्टम पे इतना भरोसा है कि कोई छोटे मोटे मैटर पे भी हम उसको कहाँ लेके आते हैं कोर्ट में कि सर हमें न्याय दीजिए। जो ऐसे मामले होते हैं जो सिविल नेचर के होते हैं, जिनको ऐसा लगता है किसको, न्यायालय को या लोगों को खुद जो उसकी पार्टीज हैं, कि यार ये मामला बिना मतलब के कोर्ट में जाएगा, कोर्ट का भी समय बर्बाद होगा, हमारा भी समय बर्बाद होगा, लंबे समय तक ये मामला चलेगा, इस मैटर को हम कहां ले चलते हैं, lok adalat में ले चलते हैं। और lok adalat इस प्रिंसिपल पे काम करती है कि दोनों पार्टियां हारे ना। इसका मतलब यह है, ये एक एडीआर सिस्टम है। एडीआर सिस्टम क्या है सर? इसका मतलब यहाँ दोनों पार्टीज को सामने आमने सामने बैठा के जुडिशियल मेंबर्स और जो lok adalat के मेंबर्स हैं वो सामने बैठा के एक तरह से कॉम्प्रोमाइज करवाते हैं। समझ में आई बात? lok adalat एक ऐसी अदालत है जहां पे कुछ ऑफिसर्स बैठ के, जिसमें आपका वकील नहीं आता, आप आते हो और आपकी दूसरी पार्टी आती है और वो दोनों आमने सामने बैठ के एक तरह का नेगोशिएशन करते हैं एक दूसरे के साथ कि चल ठीक है, मैंने माना यार कि मुझसे गलती हो गई, मैंने तुझे धक्का दिया था, चल ठीक है यार मैंने माना कि हाँ वो जमीन का मैटर ऐसा था, वो जमीन का मैटर ऐसा था, एक काम करते हैं हम आप, आपस में कॉम्प्रोमाइज करते हैं और अपने बीच में सेटलमेंट कर लेते हैं ताकि ये मामला दोबारा न्यायालय में ना जाए। यही बात है lok adalat की, यानी कि lok adalat में दोनों पार्टी नहीं हार रही हैं, दोनों पार्टी क्या कर रही है, जीत रही है, दोनों की दोनों पार्टी के फेवर में आया जजमेंट, एक कॉम्प्रोमाइज हुआ और ये मामला वहीं lok adalat में सेटल हो गया। lok adalat कौन से शब्द से ईजाद हुआ है? एडीआर। ये आप अपने एलएलबी के समय पढ़ चुके होंगे इसके बारे में। एडीआर किस बारे में बात करता है? ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रिजॉल्यूशन, यानी कि एक ऑल्टरनेट ऑप्शन है, यानी कि एक उपाय है, एक दूसरा ऑप्शन है किसके लिए? डिस्प्यूट रिजॉल्यूशन के लिए। यानी कि कोई डिस्प्यूट जो पार्टी के बीच में हो रहा है उसको रिजॉल्व करने का एक तरीका हमारे पास क्या है कि कोर्ट जाइए, केस बनाइए, केस लड़ेगा, एक साइड उसको डिफेंड करेगी, एक साइड उसको प्रोसिक्यूट करेगी। इसका दूसरा ऑप्शन ये कि आप lok adalat जाइए, एडीआर के फॉर्मूला को अप्लाई कीजिए, जिसमें कि दोनों पार्टी को आमने सामने बैठा के उनके डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने की कोशिश करी जाती है कि कोर्ट के बाहर ही वो सेटलमेंट हो जाए, ऑल्दो lok adalat भी एक किस्म की कोर्ट है। इतना अभी के लिए समझने के लिए काफी होगा। lok adalat को जब हम बेयर एक्ट को रीड करेंगे तो आगे हम आपको और एक्सप्लेन करते जाएंगे। तो जल्दी से हम जंप करते हैं कहां पे, बेयर एक्ट पे। तो ये आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है आपको चैप्टर सिक्स जो कि बात करता है lok adalat के बारे में। इसको हम फटाफट रीड करना शुरू करते हैं और समझते हैं lok adalat का कॉन्सेप्ट क्या है। इससे पहले आपको क्या याद रखना है, केवल दो चीजें कि lok adalat में दोनों पार्टियां हारती नहीं है, एक किस्म का कॉम्प्रोमाइज कराया जाता है दोनों पार्टीज के बीच में, और दोनों पार्टी अगर तैयार हो तभी lok adalat की प्रोसीडिंग आगे बढ़ाई जाती है। अगर दोनों पार्टी lok adalat की प्रोसीडिंग के एंड में, यानी कि उनको पूरा कॉम्प्रोमाइज कराने की कोशिश करेगी, दोनों में से एक भी पार्टी अगर तैयार नहीं है तो lok adalat की जो डिक्री है वो नहीं दी जाती है। वो क्या किया जाता है, उस मामले को वापस न्यायालय भेज दिया जाता है, और अगर वो मामला न्यायालय से नहीं आया था तो उनको एडवाइस किया जाता है कि सर अब आप न्यायालय चले जाइए और अपना मैटर को वहां सॉल्व करने की कोशिश करिए, क्योंकि lok adalat में आपका मैटर सॉल्व नहीं हो पाया है। ठीक है sir. Section 19 legal service authorities act का बात करता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ lok adalat के बारे में। यानी कि सवाल अगर आपसे यह पूछा जाए कि lok adalat किस सेक्शन के बेस में या किस प्रोविजन के बेस में ऑर्गेनाइज किया जाता है, जो कि पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, तो वो है सेक्शन 19 Legal service authorities act 1987 का। क्या कह रहा है सर? एवरी स्टेट अथॉरिटी यानी कि सालसा और डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी यानी कि DALSA, supreme court legal services committee और high court legal services committee, दोनों कोर्ट्स के लिए मैंने आपको मल्टीपल टाइम बता चुका हूं पिछले वीडियोस में कि ये कमेटी एग्जिस्ट करती हैं उनके लिए, और एज द केस में भी यानी कि एज द केस में भी जिसके लिए भी किया जा रहा है, और उसके साथ ही साथ तालुक लीगल सर्विस कमेटी, यानी कि इस एक्ट के अंदर हमने जितनी बॉडीज के बारे में पढ़ा है वो सब अपने अपने लेवल पे क्या करा सकती हैं, lok adalat ऑर्गेनाइज करा सकती हैं। आगे क्या कह रहा है, at such intervals and places and for exercising such jurisdiction and for such areas as it thinks fit, यानी कि उन अथॉरिटीज के पास, उन कमिटीज के पास या पास ये ऑप्शन है कि वो अपने अपने जुरिस्डिक्शन में lok adalat करा सकती हैं। टाइम फ्रेम कैसा, जो वो सही समझे। अगर किसी कोर्ट को लगता है, अगर किसी न्यायालय को लगता है, जैसे high court legal services committee को लग रहा है कि हम अपने लेवल पे एक lok adalat ऑर्गेनाइज कराएंगे महीने में एक, सालसा को लग रहा है कि नहीं मैटर हम लोग एक ही बार में बहुत बड़े लेवल पे कराते हैं, सॉल्व कर देते तो हम हर तीन महीने में एक बार कराएंगे। कई बार किसी बड़े स्टेट की सालसा को लग रहा है कि नहीं यार ये बहुत ज्यादा हमारे ऊपर मैटर का बर्डन पड़ रहा है तो हम हर पंद्रह दिन में एक बार lok adalat ऑर्गेनाइज कराएंगे। परमानेंट lok adalat भी हो सकती है, जो एक परमानेंट lok adalat है जहां पे लोग आएंगे और आके अपना मैटर सॉल्व कराएंगे, उनको वेट नहीं करना पड़ेगा कि lok adalat कब ऑर्गेनाइज होगी। ये सब कुछ प्रोविजन है जो आपको समझने की जरूरत है। ठीक है सर, और क्या कह रहा है सब क्लॉज टू सेक्शन नाइनटीन का कह रहा है, every lok adalat organised for an area shall consist of such number of serving और retired judicial officers and other persons. इसका मतलब क्या है कि जो जज अभी सर्व कर रहे हैं या जो जज रिटायर हो चुके हैं वो उसके मेंबर होंगे lok adalat के। इसका मतलब वो चेयर करेंगे उस lok adalat को, और साथ ही साथ अदर पर्संस यानी कि और लोग जो नॉन जुडिशियल मेंबर्स हैं, यानी कि लॉ से रिलेटेड भी हो सकते हैं, बाहर से तो मोस्टली नहीं होते हैं, लॉ से रिलेटेड लेकिन जज ना हो, जैसे सीनियर एडवोकेट हो गए या कोई ऐसा इंसान जो बहुत समय से पैनल लॉयर चला आ रहा है legal service अथॉरिटीज में या वो legal aid के लिए काम कर रहा है, तो ऐसे लोग इसके जज हो सकते हैं। बस ये है कि वो पर्सन थोड़ा एक्सपीरियंस होना चाहिए। ठीक है sir, of the area as may be specified by the state authority or the district authority or the Supreme Court Legal Service Committee or High Court Legal Service Committee or as the case may be the Taluk Legal Service Committee organizing such Lok Adalat। यानी कि वो डिसाइड कौन करेगा, सालसा, डालसा, तालुक लीगल सर्विस कमेटी। एक आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां नोट डाउन करना है, द तालुक लीगल और as the case may be the taluk legal service committee और as the case may be taluk legal service committee के पहले क्यों लिखा गया है, यहां पे ध्यान देने की कोशिश करिए। और एज द केस may be और as the case may be the taluk legal services committee, ये देखिए यहां लिखा हुआ है द तालुक लीगल सर्विस कमेटी। ये लिखने की वजह क्या है पता है, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि तालुक लीगल सर्विस कमेटी एक परमानेंट एंटिटी नहीं है, तालुक लीगल सर्विस कमेटी डिस्क्रिशन है किसका, सालसा और डालसा के, कि अगर उसको जरूरत लगी तो वो किसी तालुक में एक तालुक लीगल सर्विसेज कमेटी खोल सकती है, हर तालुक में हो जरूरी नहीं है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है सर, सब क्लॉज थ्री पे आ जाते हैं। The experience and qualification of other persons refer to in clause B, यानी कि जैसा मैंने आपको बताया था ये जो अदर पर्संस की बात कर रहा है जिसमें मैंने आपको बताया था वो भी क्वालिफाइड होने चाहिए, मैंने पहले ही बता दिया था, ये यहाँ पे बता रहा है। Referred to in clause B of subsection 2 for Lok Adalat organized by the Supreme Court Legal Services Committee shall be such as may be prescribed by the central government. यानी कि ये क्या कह रहा है, जब supreme court legal services committee के अदर मेंबर्स की बात होगी तो सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। सब क्लॉज 4 क्या कह रहा है? The experience and qualification of the persons referred to in clause B of section 2 for Lok Adalat other than referred to in subsection 3 shall be such, यानी कि Supreme Court Legal Services Committee, ये सबसेक्शन 3 की बात कर रहा है, यानी कि 3 में दिए हुए के अलावा जितनी भी कमिटीज हैं उनका कौन डिसाइड करेगा सर? जल्दी से देख लीजिए, state government in consultation with chief justice of India, तो हम इतनी बार पढ़ चुके हैं, तो यानी कि ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया सर, ठीक है। Lok Adalat shall have jurisdiction to determine and to arrive at a compromise or settlement between the parties to a dispute in respect of any case pending before or any matter which is falling within the jurisdiction of and is not brought before any court for which Lok Adalat is organized. ये क्या कहना चाह रहा है सब क्लॉज 5? सिर्फ इतना कहना चाह रहा है कि lok adalat के पास वो पावर होगी कि उन मैटर्स को, वो उन डिस्प्यूट को क्या कर सकता है। यहाँ पे देखिए कॉम्प्रोमाइज या सेटलमेंट, यानी कि lok adalat में कॉम्प्रोमाइज और सेटलमेंट कराया जाता है पार्टीज के बीच में, बड़े स्केल में होता है। नेशनल lok adalat जब लगती है तो आप कभी जाइएगा, उसमें एक एक लाख केसेस एक एक दिन में खत्म हो जाते हैं। कितनी बड़ी बात है, जुडिशरी के ऊपर का पेंडेंसी उन्होंने 1 लाख केसेस का एक दिन में खत्म कर दिया, बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है ये। तो इसमें क्या कह रहा है कि कोई भी केस जो पेंडिंग हो किसी कोर्ट में, उस केस को lok adalat में लाया जा सकता है, या कोई ऐसा मामला क्लॉज बी कह रहा है जो अभी तक कोर्ट में ना गया हो लेकिन उसके जुरिस्डिक्शन में आता हो, ऐसे मामलों को भी क्या कर सकते हैं, lok adalat डील कर सकती है सर, ठीक है। एनी, आ, उसके बाद कह रहा है, एक प्रोवाइजो कह रहा है, provided that the Lok Adalat shall have no jurisdiction in respect of any case or matter relating to an offence not compoundable under any law. इसमें मैं आपको बोलूंगा सेक्शन 320 सीआरपीसी को आप खोलिए, उसमें बात करी गई है कंपाउंडेबल और नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंसेस की। क्या होते हैं सर ये ऑफेंसेस? इससे पहले मैं वीडियो बना के बता चुका हूं कि कंपाउंडेबल और non compoundable type of offences क्या होते हैं। कंपाउंडेबल वो ऑफेंसेस हैं जिनमें कॉम्प्रोमाइज अलाउ होता है, परमिशन ऑफ द कोर्ट से आप कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं उस ऑफेंस में आउट ऑफ द कोर्ट, लेकिन नॉन कंपाउंडेबल में ये कॉम्प्रोमाइज अलाउड नहीं होता है। और ये यही कह रहा है कि केवल उन मामलों में lok adalat बैठेगी जो कंपाउंडेबल ऑफेंसेस हैं साहब। इतनी बात आप क्लियर कर लीजिए। 320 जो सेक्शन है सीआरपीसी का, उसमें एक टेबल बनी आपको बेयर एक्ट में मिल जाएगी, आप गूगल कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा कौन कौन से ऑफेंसेस कंपाउंडेबल हैं, कौन कौन से ऑफेंसेस कंपाउंडेबल नहीं है, ठीक है sir. Cognizance of case by Lok Adalat, ठीक है सर, केसेस का कॉग्निजेंस कैसे होगा? Where in any case referred to in clause I of subsection 5 of section 19, the parties thereof agree, यानी कि पहला कंडीशन क्या है, जो पार्टीज हैं lok adalat में आने के लिए, अगर दो पर्सन है उनके बीच का कोई डिस्प्यूट है तो वो दोनों पार्टी अग्री होनी चाहिए। One of the parties thereof makes an application to the court. अब इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, यहां लिखा है कि दोनों पार्टी अग्री होनी चाहिए, यहां लिखा है एक पार्टी एप्लीकेशन दे। पहली कंडीशन सेटिस्फाई होने के बाद सेकंड कंडीशन इंप्लाई होगी, यानी कि दोनों पार्टी तैयार हैं तो दोनों को एप्लीकेशन देने की जरूरत नहीं है, तब उनमें से एक पार्टी एप्लीकेशन देगी किसके लिए, lok adalat में आने के लिए। For referring to the, for referring the case to the Lok Adalat for settlement and if such court.
Is prima facie satisfied that there are chances of such settlement. और उसके बाद जब एप्लीकेशन आ जाएगी तो lok adalat के पास ये डिस्क्रिप्शन रहेगा कि वो प्राइमा फेसाई यानी कि फर्स्ट इंस्टेंस पे देख के वो ये चेक कर पाए कि ये केस lok adalat के लायक है भी या नहीं, ये सॉल्व हो पाएगा भी कि नहीं। ठीक है सर। सेकेंड क्या है, the court is satisfied that the mat that the matter is an appropriate one to be taken cognizance by the lok adalat. अब ये क्या कह रहा है, हर इंसान को तो नहीं पता सेक्शन 320 ऑफ सीआरपीसी कंपाउंडेबल है कि नहीं है, तो ये कोर्ट देख के बताएगी कि ये मैटर हमारे lok adalat में लाने लायक है कि नहीं। एप्लीकेशन कुछ भी डाल सकते हैं, हो सकता है कोई मर्डर का पर्सन हो, उसको लग रहा हो कि मेरा केस इतने समय से चल रहा है, जिसको जाना था वो चला गया, मैं यार सेटलमेंट कर लेता हूँ। उसको नहीं पता कि ये नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है, इसमें ट्रायल चलेगा और आखिरी में जो जजमेंट आएगा वो आपको मानना पड़ेगा, चाहे वो जितने भी समय के लिए आ रहा हो। तो उस केसेस में lok adalat ये डिसाइड करेगी और उनको बताएगी कि सर आपका केस मर्डर का है, आपका केस जो है वो नॉन कंपाउंडेबल है, lok adalat के एम्बिट के बाहर की चीज है, आप जाइए सेशंस कोर्ट के पास, अगर आप सेशन कोर्ट के हो चुका है तो आप हाई कोर्ट अपीलांट कोर्ट जाइए, लेकिन आप हमारे पास नहीं आ सकते हैं। ठीक है sir. Provided that no case shall be referred to the Lok Adalat under sub clause B of clause I for clause uh, of clause 1 or clause 2 by such court except after giving reasonable opportunity of being heard by the parties. ये प्रोवाइजो क्या कह रहा है पता है? हमने पढ़ा था कि कोई दूसरे कोर्ट से भी, यानी कि अगर सेशंस कोर्ट में कोई मामला है वो उसको lok adalat में रेफर कर सकती है, लेकिन इससे क्या एक प्रैक्टिस बन सकती थी। किस बात की प्रैक्टिस? कि सेशंस कोर्ट के जो जज है उनके पास मामला आया, उन्होंने देखा ये तो कंपाउंडेबल है, lok adalat भेजो उसको। गलत। इसमें क्या है, इसमें यह कह रहा है कि जो सेशंस कोर्ट के जज हैं, यानी कि जो कोर्ट है, जो भी कोर्ट है वो, उसको पहले दोनों पार्टीज को सुनना होगा, सेटिस्फाई होना होगा, उसके बाद अगर उसको लगता है कि हाँ इसमें कॉम्प्रोमाइज किया जा सकता है, इसमें बिना मतलब के न्यायालय को अपना समय व्यर्थ करने की जरूरत नहीं है, lok adalat के लायक ये मैटर है, तब उसको भेजेगा, सीधे उठा के नहीं भेज सकते हैं। ठीक है sir. Sub clause 2, notwithstanding anything contained in any either law for the time being in force, the authority or committee organizing the Lok Adalat under subsection 1 of section 19 may, on receipt of any application from any one of the parties to any matter referred in clause 2 of subsection 5 of section 19 that such matter needs to be determined by Lok Adalat, refer such matter to Lok Adalat for determination. बस इतना कह रहा है कि एप्लीकेशन आएगी तो उसको क्या करना है, आपने lok adalat के लिए भेज देना है। Provided that no matter shall be referred to the Lok Adalat except after giving a reasonable opportunity of being heard to other party, यानी कि जो भी रीजनेबल अपॉर्चुनिटी आपने प्रोवाइड करनी चाहिए वो आप प्रोवाइड करेंगे, उसके बाद ही उसको lok adalat भेजेंगे। ये इतना क्यों लिखा हुआ है पता है? क्योंकि ये मिसयूज भी किया जा सकता है कि उसको कोर्ट में पहुंचने नहीं दे रहे, उसको उठाया और सीधे उठा के फेंका कहाँ, lok adalat, वहां जाके अपना कॉम्प्रोमाइज करो। उसको बताया ही नहीं कि अगर तुम आखिरी में अग्री नहीं होगे तो, तो भी तुम्हारे पास चांस है, कोई तुम्हें जुर्माना नहीं भरना है, तुम वापस कोर्ट जा सकते हो। उसको ये बता दिया किसी ने कान में आके कि भाई साहब अगर आपका जो है मैटर, अगर आपने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया ना तो सीधे जेल है यहाँ से। अब वो एक तो ऑलरेडी घबराया हुआ है कि lok adalat पता नहीं क्या है, हमने तो केवल कोर्ट सुना था, कोर्ट में जाते हैं वकील साहब केस लड़ते हैं, यहाँ बोला है हमें आके अपनी प्रॉब्लम बतानी है और ऊपर से ये भी बोल रहे हैं कि कॉम्प्रोमाइज नहीं किया तो जेल चले जाएंगे।
ऐसे भी चीजें होती हैं, बाहर जाइए, थोड़ा देखिए सुनिए, आपको पता चलेगा ये ये चीजें भी प्रैक्टिस हो रही हैं और बहुत बड़े स्केल पे हो रही हैं, इसीलिए इतने क्लॉजेस को लिखने की जरूरत पड़ती है। हमेशा एक थंब रूल याद रखिए कि यहाँ सब सेक्शन में जो बात लिखी हुई है वो इसलिए लिखी हुई है क्योंकि वो चीज़ पहले प्रेवेलेंट थी और उससे रिलेटेड ऑब्जर्वेशंस हुई और उस ऐसा रियलाइज किया गया कि उससे रिलेटेड एक कोडिफाइड लॉ होना चाहिए। बेयर एक्ट रिफ्लेक्शन है हमारी सोसाइटी का। आगे बढ़ते हैं sir. Every Lok Adalat shall, while determining any reference before it under this act, act with utmost expedition to arrive at a compromise or settlement between the parties and shall be guided by the principles of justice, equity, fair play and other legal principles. ये आखिरी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ये कह रहा है कि हमने सिर्फ समझ लिया कि कॉम्प्रोमाइज है। कॉम्प्रोमाइज कराने के बहुत तरीके हो सकते हैं। आप किसी को धमका के कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, किसी को पीछे मार के कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, किसी को अदरवाइज ब्लैकमेल कर सकते हैं जो इतना एजुकेटेड पर्सन ना हो। आप बड़ी प्रोफेशनली उससे बात करें लेकिन अल्टीमेटली आप उसको धमका रहे हैं कि देख लो अगर नहीं हुआ तो फिर कोर्ट में जाओगे, तुम्हें ही सजा हो जाएगी, फंसा दिए जाओगे। तो वो सिर्फ ये कह रहा है कि lok adalat में जो भी जजमेंट दिए जाएंगे वो legal प्रिंसिपल्स को फॉलो करके दिए जाएंगे, सारे legal प्रिंसिपल्स को फॉलो किया जाएगा, फेयर प्ले होगा, इक्विटी होगा और सारे प्रिंसिपल्स ऑफ जस्टिस को भी फॉलो किया जाएगा, यानी अल्टीमेटली जस्टिस ही सर्व होना चाहिए। Where no award is made by the Lok Adalat on the ground that no compromise or settlement have been arrived, यानी कि उस केस में जब दोनों पार्टी के बीच कॉम्प्रोमाइज और सेटलमेंट नहीं हो पाया है, uh, the record of the case shall be returned to the court from which the reference has been received under subsection 1 for disposal and accordance with law. यानी कि जिस भी कोर्ट से मामला आया था, जो भी lok adalat की फाइल है उसको बंद करके उनको भेज दो कि सर ये मामला आया था, यहाँ तक बात पहुंची लेकिन आगे मैटर सेटल नहीं हो पाया। ठीक है सर। 7 क्या कह रहा है? Where the record of the case is if returned under subsection 5 to the court, such court shall proceed to deal with such case from the stage which was reached before such reference under subsection 1. यानी कि उसको न्यू केस की तरह डील नहीं करेंगे। जिस स्टेज पे वो केस lok adalat में रेफर किया गया था, हो सकता है कि भाई स्टार्टिंग में ही भेज दिया गया हो, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ट्रायल के बीच में लगा कि यार ये दोनों पार्टी कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार है, इनको भेजो lok adalat. lok adalat में सेटलमेंट नहीं हुआ तो दोबारा वो जो जज होंगे सेशंस कोर्ट के, वो क्या करेंगे, सेशंस कोर्ट के या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के, उसको स्टार्टिंग से शुरू नहीं कर देंगे केस को, जिस स्टेज पे खत्म हुआ था, जिस स्टेज पे वो मैटर lok adalat गया था, उसी स्टेज से उसको वापस शुरू कर देंगे। ऑब्वियसली बात है सर, ऐसा कोई लोड वाली बात है नहीं। ठीक है sir. Award of Lok Adalat important है, इसको पढ़ लीजिए। Every award of the Lok Adalat shall be deemed to be a decree of a civil court, यानी कि सिविल कोर्ट की डिक्री के बराबर माना जाएगा lok adalat का डिसीजन, यानी lok adalat में जो कॉम्प्रोमाइज होगा, जो डिक्री लिखी जाएगी, as the case may be an order of any other court, यानी कि अगर सिविल नेचर का नहीं है, किसी और नेचर का है, तो किसी और न्यायालय जो उसके लेवल पे माना जाएगा किसी और कोर्ट का। Where a compromise or settlement has been arrived at by Lok Adalat in a case referred to it under subsection 1 of section 20, the court fee paid in such case shall be refunded in a manner provided under, यानी कि जिस न्यायालय से मैटर आया है वहां पे कोर्ट फीस आप ऑलरेडी पे कर चुके थे और lok adalat में आपका मैटर सेटल हो गया, तो वो कोर्ट फीस आपको वापस कराई जाएगी। Every award made by the Lok Adalat shall be final and binding on all the parties to the dispute and no appeal shall lie to any court against the award. ये बहुत बड़ी चीज है। इसके हिसाब से lok adalat में जो कॉम्प्रोमाइज आपने एक बार करा दिया जिस डिस्प्यूट में, वो क्या है, फाइनल और बाइंडिंग है, उसकी कोई अपील कहीं नहीं हो सकती।
लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है, उसकी अपील आप कर सकते हैं, रिट के थ्रू कर सकते हैं, एक दो प्रोविजंस और है उसके थ्रू आप हायर कोर्ट्स में जाके उसकी अपील कर सकते हैं। लेकिन ये अपने आप में कितनी बड़ी बात है कि कॉम्प्रोमाइज कराने के बाद वो फाइनल और बाइंडिंग है आपके ऊपर, इस चीज से भी लेके लोग क्या हो सकते हैं, धमका सकते हैं। ठीक है सर। पावर ऑफ lok adalat और परमानेंट lok adalat, यहां से पहली बार जिक्र हुआ एक परमानेंट lok adalat का। इसका मतलब यह है कि परमानेंट lok adalat नाम की चीज भी एग्जिस्ट कर रही है कहां पे, हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में। ठीक है sir. The Lok Adalat or permanent Lok Adalat shall, for the purpose of holding any determination under this act, have the same powers as are vested in a civil court. हम समझ सकते हैं इस बात को, क्योंकि ऊपर आपने हमें क्या बताया था कि उसकी जो जजमेंट है, उसका जो ऑर्डर है वो क्या माना जाएगा, सिविल कोर्ट की डिग्री के बराबर माना जाएगा। ठीक है sir. Civil court under CPC, CPC के अंडर में जो सिविल कोर्ट है उसके लेवल पे माना जाएगा। While trying a suit in respect of the following matters, namely summoning and enforcing the attendance of any witness, यानी कि किसी विटनेस को समन करना है उसके अटेंडेंस के लिए, तो भी उसको जो वो समन करेगा वो किसके लेवल पे किया जाएगा, सिविल कोर्ट माना जाएगा। The discovery and production of any document, यानी कि कोर्ट की तरह ही चल रहा है सारा मामला। डिस्कवरी भी क्या कर सकता है, डिस्कवरी और प्रोडक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट यानी एविडेंसेस के बारे में। और क्या कह रहा है, द रिसेप्शन ऑफ एविडेंस और ऑन एफिडेविट, यानी कि एविडेंस लेगा किस पे, एफिडेविट पे। और क्या कह रहा है, the requisition of any public record और डॉक्यूमेंट और कॉपी ऑफ सच रिकॉर्ड और document from any court और ऑफिस, यानी कि किसी भी पब्लिक ऑफिस या कोर्ट से क्या कर सकते हैं, वो डॉक्यूमेंट्स मंगा सकते हैं। Such other matters may be prescribed, और जो मैटर्स टाइम टाइम पे उनको पता चलेंगे वो आगे डील होंगे। सब क्लॉज 2 क्या कह रहा है, without prejudice to the generality of the powers contained in subsection 1, every Lok Adalat और permanent Lok Adalat shall have the requisite powers to specify its own procedure for the determination of any dispute coming before it, यानी कि डिफर करेगा डिस्प्यूट टू डिस्प्यूट, लेकिन वो अपना प्रोसीजर खुद स्टैब्लिश कर सकता है। ऑफ कोर्स, क्योंकि क्यों, सीपीसी के अंडर में उसको एक सिविल न्यायालय का दर्जा दिया गया है। ठीक है sir. All proceeding before a Lok Adalat और permanent Lok Adalat shall be deemed to be a judicial proceeding, यानी कि उसको जुडिशियल प्रोसीडिंग ही माना जाएगा within the meaning of section 193, 219 and 228 of Indian Penal Code, and every Lok Adalat or permanent Lok Adalat shall be deemed to be a civil court for the purpose of section 195 chapter 26 of the Code of Criminal Procedure। यानी कि उसको क्या माना जाएगा, पहले तो उसकी प्रोसीडिंग क्या है वो चलेंगी, प्रोसीडिंग क्या माना जाएगा उसकी प्रोसीडिंग को, उसकी प्रोसीडिंग को माना जाएगा जुडिशियल प्रोसीडिंग, और साथ ही साथ उसके दर्जे को माना जाएगा एक सिविल कोर्ट का दर्जा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है lok adalat की। और यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है, जैसा कि आप देख सकते हैं, lok adalat का खत्म हो गया है। lok adalat के बारे में अगर आपने इतनी चीजें समझ ली हैं तो वो इतना इनफ है आपकी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए कि lok adalat क्या चीज़ है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या याद रखने, lok adalat कब बना, कौन सा अवार्ड दे सकता है, उसका जो जजमेंट है वो फाइनल और बाइंडिंग है, उसके ऑर्डर्स माने जाएंगे क्या सिविल कोर्ट की डिग्री के बराबर, और उसका खुद का दर्जा भी सिविल कोर्ट की डिग्री के बराबर है। और Lok Adalat in general in a nutshell क्या है, एक एडीआर सिस्टम है जिसमें दो पार्टीज को आमने सामने बिठा के उनके डिस्प्यूट को रिजॉल्व कराया जाता है, बातचीत करके एक कॉम्प्रोमाइज कराया जाता है, एक सेटलमेंट कराया जाता है। अगर सेटलमेंट ना हो पाए तो वो मामला वापस न्यायालय भेज दिया जाता है।
तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको बहुत पसंद आया हो, आपको कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ हो, और अगर नहीं हुआ है तो सर आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं कि भाई आपका ये डाउट यहाँ पे रह गया है, हम उसको क्लियर कर देंगे। तो आई होप आपके लिए हेल्पफुल रहा हो वीडियो। जल्दी से हम मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में जहां पे हम इस लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट को खत्म कर देंगे और उसके बाद हम मूव करेंगे अपने नेक्स्ट एक्ट या नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। और आखिरी में जो मैं आपको बताने वाला था, इवेंट जो चल रहा है, जो मैं आपको कहने चाह रहा था, कमिंग संडे ट्वेंटी सेकेंड को, ट्वेंटी सेकेंड से ट्वेंटी सेवन तक, ट्वेंटी फोर्थ को हटा दीजिए क्योंकि दशहरा है, आप सब रावण जलाने जाएंगे, अपने अंदर की बुराइयों को मिटाने जाएंगे, तो उस दिन को छोड़ के बाईस से लेकर सत्ताईस यानी कि पांच दिन हर रोज दोपहर के बारह बजे हम लाइव आएंगे। मैं आऊंगा, सोमेश सर आएंगे, मनीष सर आएंगे और आपके डिफरेंट सब्जेक्ट जो आने वाले हैं कब ट्वेंटी नाइन्थ को आपके स्कॉलरशिप टेस्ट में, उसके क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। रोज सौ क्वेश्चंस लाइव सॉल्व होंगे यूट्यूब पे, आप उसके साथ जुड़े रह सकते हैं। और ये जो पाँच सौ क्वेश्चंस है, सत्तर क्वेश्चन उस उस स्कॉलरशिप टेस्ट में इन्हीं पाँच सौ क्वेश्चंस में से आना है। तो आपका ऐसे भी फायदा है, आपका वैसे भी फायदा है, स्कॉलरशिप टेस्ट फ्री भी है, बहुत सारे गिफ्ट्स भी हैं। तो आप उस एग्जाम के साथ जुड़िए, अपने आप को रजिस्टर करवाइए और हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।